नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। जिस वक्त का इंतजार था वो वक्त आ भी गया और शपथ ग्रहण समारोह पूरा भी हो गया। बात कर रहे हैं Madhya Pradesh में मंत्रिमंडल विस्तार की, और मंत्रिमंडल विस्तार के दौरान jyotiradityascindia के समर्थक विधायकों को लेकर Shivraj Singh Chouhan के समर्थक विधायकों तक किन लोगों को यहां पर मौका मिलता हुआ नजर आ रहा है, किन विधायकों को जगह मिलती हुई नजर आ रही है, इस बात को लेकर तस्वीरें अब पूरी तरह से साफ हो चुकी हैं। दरअसल आपको बता दें कि चुनाव परिणाम के बाद और उसके बाद mohan yadav के शपथ ग्रहण के बाद 12 दिन बाद देखा जाए तो यहाँ पर मंत्रिमंडल का विस्तार हो जाता है। राजभवन में आयोजित शपथ समारोह के दौरान राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने 28 विधायकों को मंत्री पद की शपथ दिलाई। इनमें 18 विधायकों ने कैबिनेट और 10 विधायकों ने राज्य मंत्री पद की शपथ ली। इनमें कई वो मंत्री भी शामिल हैं जो Shivraj Singh Chouhan सरकार में भी शामिल थे। आपको बता दें कि कैबिनेट मंत्री के रूप में जिस तरीके की बातें यहां पर की जा रही हैं कि किन किन को जगह मिली है, तो उसमें कैलाश विजयवर्गीय, प्रहलाद सिंह पटेल, राकेश सिंह, करण सिंह वर्मा समेत तमाम और विधायकों को जगह मिलती हुई नजर आ रही है। इसी बीच शिवराज सिंह सरकार की बात करें तो यहाँ पर उनके 6 मंत्रियों को शामिल किया गया। मुख्यमंत्री mohan yadav की टीम ने पूर्व सीएम Shivraj Singh Chouhan सरकार के मंत्रिमंडल में शामिल 6 सदस्यों को जगह दी है, जिनमें तुलसी सिलावट, विजय शाह, गोविंद सिंह राजपूत, विश्वास सारंग, इंदर सिंह परंपरा परमार और यहां पर कई और नाम भी शामिल होते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर Shivraj Singh Chouhan ने कहा था कि Madhya Pradesh का सौभाग्य है कि अटल जयंती पर नई सरकार आकर ले रही है, यहां पर सरकार आकार ले रही है। मंत्रिमंडल में अनुभव यहाँ पर देखने को मिलेगा और उन्होंने ये कहा कि पीएम मोदी के मार्गदर्शन पर ये तमाम तरीके से सीएम मोहन ने ये जो यहाँ पर फैसला सुनाया है उसकी सराहना वो करते हुए नजर आए। लेकिन देखा जाए तो मात्र 6 मंत्रियों को ही Shivraj Singh Chouhan के इस कैबिनेट में जगह मिलती हुई नजर आ रही है।